आप जिस चौरा है मैं ये खड़ा करेंगे, मैं खड़ा हो करके, देर जो सजा करेगा, वो सजा पुड़त दे करेंगे ते यार। तो निर्वला सीता रमन नेकर कहा कि एक्ट अफ गौड है, तो ये उनकी कोई भगवान के प्रती शुद्धा नहीं थी, ये एक निकलने का रास्ता ढूंड रहे हैं। परधान मंत्री मोदी जी न नोट बंदी के बाद भाशन दिया था कि मुझे 50 दिन दीजिए, अगर मेरी कोई गलती निकल आई, जिस चुराहे पे कहेंगे, मुझे वहां पर खड़ा कर दीजिएगा। आप ये पहले पूरा ब्यान खुद ही सुनिए। अब गलती तो साफ ही दिखने शुरू हो गई है, पर सरकार ने इन गलतियों को एक्ट आफ गॉड ही बता दिया है। वेरास इस ये आफ एक्ट आफ गॉड वाले प्यान पर कुछ एहम जानकरी दी है। उन्होंने कहा कि ये जो कॉरोना हुआ है और जो अर्थ विवस्था की बुरी हालत है कॉरोना की वज़े से हुई है। और ये एक्ट आफ गॉड है। बहुत ही धार्मिक प्रृति के लोग हैं इसे धर्म से जुड़वा माले। ये एक कानूनी पॉइंट है। लॉफ टॉट उसमें ये आता है। इसे अंग्रेजी में कहते हैं फोर्स मज्योर। कोई ऐसे हालात बन गए कि जो दुनों पार्टियां है जिनमें ये करार हुआ है, वो पूरा नहीं कर पारी है एक पार्टियां अपने तरफ का करार। क्योंकि ये सब बाते हो गई हैं तो ये Act of God गिना जाता है, फोर्स मज्योर गिना जाता है। PVR Cinema ने फोर्स मज्योर इसको इन्वोक कर दिया है, ताकि उनको ये जो लॉक्डाउन पीरिट का जो किराया है, वो ना देना पड़े जहांचा उनके जिनमाहाल है। ताकि इनकी जो लीगल लाइबिलेटी है, कानूनी जिम्मेदारी है, चाहे वो किराय देने की हो या पेनल्टीज देने की हो उससे बच जाए तो निर्मला सीता रमन नेकर कहा कि एक्ट अफ गौड है तो यह उनकी कोई भगवान के प्रती शुद्धा नहीं थी यह एक निकलने का रास्ता ढूंड रहे है पिछले कुछ समय से सरकार से सवाल करना मानौ राष्ट विपरोलती होना हो गया है इन्हों ने आज कह दिया है कि आज यह प्रधान मंत्री के खिलाफ हैं प्रधान मंत्री मोदी एक भार भी प्रेस कॉंडस करने नहीं आई एक पार जुनाव के समय आये थे पर प्रेस के एक भी सवाल का उनों ने जवाब नहीं दिया था अब तो पारलिमेंट में भी सरकार से कोई सवाल नहीं कर सकेगा करोना संकट का हवाला देते हुए सरकार ने प्रशनकाल को रद कर दिया है 14 सितंबर से शुरू होने वाले मामसुन सत्र बिना कोई अवकाश 1 अक्तूबर तक चलेगा सरकार की और से जारी किये गए शेडियूल के मताबिक पर प्रशनकाल को रद कर दिया गया है इसको लेकर विपक्ष हमलावार है टीमसी सांसद डेरेक ब्रायन ने कहा इस सांसदों को 15 दिन पहले ही प्रशनकाल के लिए अपने प्रशन सब्मिट करना अविश्यक है सत्र की शुरुआज 14 सतंबर से हो रही है तो क्या प्रशनकाल कैंसल हो गया है 1950 से पहली बार विपक्ष के संसद के सरकार से सवाल पूछने का दिकार खूब बैठी जब संसद के समगर कामकाजी घंटे सामान हैं तो फिर प्रशनकाल को क्यों रद किया गया लोगतंतर की हत्या के लिए महामारी का भाना बनाया जा रहा है हाल ही में मोदी जी ने मन की बात की देश के मन में कुछ और ही चल रहा था स्टूरेंट्स को उमीद थी कि JEE और NEET की परिक्षा को लेकर मोदी जी कुछ भोलेंगी हम सब को उमीद थी कि परधानमंत्री, अर्थविवस्ता, गिर्ती जीडिप और नौकरियों के लेकर कुछ पूलेंगी पर मोदी जी ने इस सब का कोई जिकर नहीं किया पर लोगों का गुसा जरूर देखने को मिला मोदी जी के मन की बाद वीडियो को यूटीव पर अब तक 10 लाग से ज़ादा डेसलाइक मिल चुकी है स्टूडेंट्स भी अपने ट्विटर के जरीए अपने अवास बुलंद कर रही है स्टूडेंट्स द्वारा चलाए जा रहे है हैश्टेग ट्रेंट हो रही है लोगों का गुसा सरकार की प्रती देखने को मिल रहा है कोई नौकरियों की मांग कर रहा है तो कोई S.S.C. के रिजल्ट की इसकी अधिक जानकरी N.D.TV के वरिष्ट पत्रका रवीश कुमार ने अपने शो में थी स्पीक अफ और S.S.C. रेलवे एक्जाम ट्रेंट दो दिनों से चल रहा है इस ट्रेंट का एक नंतीजा ये निकला है कि स्टाफ सेलेक्शन कमिशन ने अपनी वेबसाइट पर जानकारी दी है कि S.S.C. C.J. लठारा और जुनियर इंजिनियर के रिजल्ट और M.T.S. 19 की परिक्शा का रिजल्ट कब-कब निकलेगा इन तीनों परिक्शाओं के परिणाम की तारिक S.S.C. की वेबसाइट पर डाल दी गई है जिसमें कहा गया है कि एक परिक्शा का परिणाम 21 सितंबर को आएगा एक का 31 अक्तूबर को एक को 4 अक्तूबर को आएगा चात्र अपने रिजल्ट के लिए लंबे समय से संगर्श कर रहे थी इस ट्वीटर आंदोलन में रेलवे की परिक्शा के चात्र भी जुड़े हैं उन्हें सफलता नहीं मिली है इनके ट्रेंड अंदोलन का रिजल्ट यही रहा युवाओं ने ना सुनने वाली SSC को सुना ही दिया नौजवानों ने आज धुआधार ट्वीट किया है लग रहा था सुबह से कुछ खाए पिये नहीं है सब को टैग कर रहे थे चाहेगा पर हमारे मीडिया में भी जंता के वाल सुनने को कम ही मिल रही है और कोई और ही मुद्धे सुख्यां बटूर रही है पैंगॉंग में भारत का पराकर्मी प्राहार पिटा चीन रोया पाकिस्तान गुरू चेला दोनों परिशाल लेकिन ब्लैक टॉप पर भारत का कब्जा हो गया है दर समझ रहें आप गबराट समझ रहें आप जिनपिंग का गुरूर मोधी करेंगे चूर चूर लाल आखे कहां है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की बीजेपी का जनसंक्या नियंतरन कानून पर क्या स्टेंड है महाबारत में पंड़प जब तक शांत थे तब तक इन कौरवों ने उन्हें दबाया पेरे रिपोर्टर और सबूत लेकर आ रहे हैं सचाई के तरफ हम बढ़ने आपको प्रॉब्लम है सुषान सिंग राजपूत की मौत पर कितनी फेक नियूस फैक्टरी हम वो स्वार्थ हम सार्ती हैं दोस्तो खुद को बे नुगा बे गुना कर कह रहे हैं जब UPA सरकार सत्ता में थी तो मौदी जी ने महंगाई के मुद्धे पर मनमोन सरकार की काफियो लोचना की थी आप अगर चाहें तो इसे आज के समय से जोड़ कर भी देख सकते हैं महंगाई कहां से कहां पहुचे एक तरफ जिड़ी पीटा गिरना दूसरी तरफ इंफ्लेशन का बढ़ना महंगाई बढ़ें और वो भी इस आलाग से बढ़ें और उसमें भी दिल्गी की सरकार हर बार नई तारीब देती रहें आपने सुना होगा एक साल पहरे हर तीन-चार महने के बाद प्रदान मंत्री की डेट देख देख थे कि अधिक्स तारीक के बाद महाने कम हो जाएगी हासल के बाद महाने कंध दिवादे के दौन हो जाएगी यहीं कहते रहे देश ना सुना है और जित दिन मेडिया का मुड कर जाएगा वो कुराने सारे उतने प्याइट धिकावने कारगे दिखाएँगे हम उमीद करेंगी कि सरकार जो हुआ उसके जिम्मेदारी लेगी और देश की जनता का विश्वाष दुबारा से जीतने की कोशिश करेगी और देश की हालात में सुधार करने के लिए कई कदम उठाएगी Bureau Report, Punjab Today TV